नमस्कार दोस्तों, कैसे हो दोस्तों? आज बात करेंगे हम डॉक्टर फॉस्टस का, जो क्रिस डॉक्टर फॉस्टस है, जो क्रिस्टोफर मार्लो की जो ट्रेजेडी है उसका दूसरा इम्पोर्टेंट जो एक्सप्लेनेशन है उसको लेकर चर्चा करूंगा। और मैंने जो पहला जो एक्सप्लेनेशन नहीं देखा तो प्लीज़ आप जाइए और वो एक्सप्लेनेशन देखिए, समझिए क्या चीज़ है उसके अंदर, और आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और जो भी साथी आप, आप सामने देख रहे होंगे Dr. FaustusChristopher MarloweMA important explanation, पहला वीडियो भी एक इम्पोर्टेंट एक्सप्लेनेशन है जिसको आप देखिए। और जो भी साथी इसकी पीडीएफ लेना चाहता है तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल, ये इसका कोड है ई ई ए अचरोल, इस पर आप जाइए और टेलीग्राम पे जाइए, वहाँ पे आपको अवेलेबल हो जाएगा। बिल्कुल पहले वाली वीडियो का पीडीएफ और इस वीडियो का पीडीएफ आपको मिल जाएगी। और इंस्टाग्राम आप फॉलो कर सकते हैं N.L.Bagdi, और YouTube channel English Education Achrol को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं दोस्तों। और एक फेसबुक पेज है English Education Achrol के नाम से, वो भी आप फॉलो कर सकते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों, जो इम्पोर्टेंट एक्सप्लेनेशन है मैं ऐसे ही लेके आऊँगा और उसका साथ में रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट, जो एमए प्रवेश के सेकंड पेपर है एमए प्रवेश इंग्लिश का, एलिजाबेथन एंड ऑगस्टन एज, तो उसके अंदर ये इम्पोर्टेंट एक्सप्लेनेशन है दोस्तों। O something sounds in nine years, abjure this magic, turn to God again, and a first a and Faustus will turn to God again, to God he loves the not, the God thou servest is thine own appetite, wherein infixed the love of Beelzebub, to him I shall build an altar and a church, and after sorry and offer lukewarm blood of new born babies. तो ये आपका एक्सप्ला स्टेंजा था और इसका हम रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट देखेंगे। बिल्कुल ये आप देखो रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट, जो ये वाली लाइन है, these have been taken from the tragedy Dr. Faustus written by Christopher Marlowe, ये सब में सेम रहेगी। और उसके बाद while sitting in his study, यानी जब वह स्टडी रूम में बैठा था, और कौन, क्रिस्टोफर मार्लो, तो Dr. Faustus is racked by mental dilemma, he is feeling hopeless, यानी वह निराश बैठा हुआ था, क्या करूं क्या नहीं करूं, क्योंकि वो सब कुछ पढ़ लिख लिया था, ग्रेजुएट हो लिया था, और अब उसको एक काला जादू सीखने की जो इच्छा होती है वो यहाँ पे जागृत होती है। He decided to be resolute about the course which he has chosen. He would like to drive away thoughts of God and heaven from his mind. ये रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो दोस्तों। अब इसका एक्सप्लेनेशन है, एक्सप्लेनेशन देखिए दोस्तों। But Faustus hear an inner voice, inner यानी आंतरिक जो उसकी आवाज़ है, जो अंदर की जो आवाज़ है वो सुनने की कोशिश करता है, सुनता है। Urging him to give up magic and to take refuge in God, यानी वह मना करता है भगवान के प्रति। और this is inner voice in the conscience of Faustus, his conscience his making last minute effort to prevent him from continuing his association with the devil. For a moment Faustus waver and feel like turning to God for help, but the very next moment he chance change his mind. और लास्ट मोमेंट में उसका जो माइंड है वो चेंज हो जाता है, because he think that God does not love him. The God whom Faustus will now serve is own desire. In their other words, Faustus will be lead and ruled by his own desires. ये इसका एक्सप्लेनेशन है, इसका एक पार्ट और है दोस्तों आगे। It is not God he loves now, but Beelzebub. His desires will be fulfilled by the devil. People build altars and churches to God, but Faustus decided to build an altar and a church dedicated to the devil. यानी एक चर्च और एक अल्टर बनाने की वो निश्चय करता है। किसको लेकर? डेविल्स देव को लेकर। He will even go so far as to kill newborn babies and other their lukewarm blood to the devil. Newborn babies are symbolic of innocence and virtuousness. By shedding their blood, he is letting go his innocence, godness and virtuousness. इसके बारे में ये आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं दोस्तों, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, यानी ये एक्सप्लेनेशन है पूरा। और ये इसका रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप। और ये टेक्स्ट था जो स्टेंजा था, इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं बिल्कुल।
और जो भी साथी नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेवे और बेल आइकन को प्रेस कर ले, ऐसी वीडियो आपके सामने आती रहेगी। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश करें। और मेरा जो टेलीग्राम चैनल है English Education Achrol, उसको आप ज्वाइन कीजिएगा और इंस्टा पे फॉलो कीजिएगा N.L.Bagdi, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। बिल्कुल, तो आज की इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।